varanasi के जिला न्यायाधीश के द्वारा एक प्रकरण में जो कि gyanvapi परिसर से संबंधित है निर्णय अपेक्षित है, इसको लेकर सभी जगह अलर्ट जारी किया गया है। सभी जो हमारे संवेदनशील जनपद हैं वहाँ पे लगातार अधिकारी गश्त कर रहे हैं तथा इस संबंध में उन्होंने सभी संबंधित पक्षों से वार्ता भी की है। उनको बताया भी गया है कि जो भी माननीय न्यायालय के डिसीजन आएंगे उसके अनुसार ही पुलिस को कार्रवाई करनी है और कानून व्यवस्था या शांति व्यवस्था भंग न होने पाए इसके लिए सबसे अपील भी की गई है और संबंधित पक्षों के द्वारा भी इस संबंध में बयान जारी किए गए हैं। साथ ही साथ कोई भी अराजक तत्व या ऐसा तो उपद्रवी तत्व इस इन इन स्थितियों का फ़ायदा न उठा पाए, इसके लिए पुख्ता व्यवस्थाएं की गई हैं। उसके लिए जगह जगह पे स्टैटिक रिजर्व लगाया गया है। हमारे जो कि फोर्स है उसके साथ राइट गियर भी है और सेक्टर स्कीम लगा के लगातार पुलिस और प्रशासनिक अधिकारी भ्रमण कर रहे हैं। साथ ही साथ आज मंडे का भी दिन है, आज व्यावसायिक प्रतिष्ठान दो दिनों के बाद से खुलते हैं, तो उसके लिए भी लेके विशेष व्यवस्थाएं की गई हैं। साथ ही साथ जो पीआरबी की गाड़ियां हैं उसको भी विशेष रूप से लगातार भ्रमणशील रहने के निर्देश दिए गए हैं। जो डिजिटल वॉलंटियर्स हैं उनसे भी हमारा लगातार संपर्क है ताकि कोई भी लाभप्रद सूचना हो तो उसे वो तत्काल पुलिस अधिकारियों को बताएं, जिससे कि हम कम से कम समय में रेस्पॉन्ड करके चीज़ों को नियंत्रित करें।
बनारस में सर धारा एक सौ चौवालीस।
बंद की का कोई आयोजन नहीं है और जहां तक धारा 144 की बात है वो स्थानीय परिस्थितियों को देखते हुए इसमें जिला प्रशासन स्वतंत्र रहता है, उन्होंने अपने हिसाब से व्यवस्थाएं की हैं, लेकिन मुख्यालय से सेक्टर स्कीम लगाकर गश्त करने के निर्देश दिए गए हैं। साथ ही साथ महत्वपूर्ण जगहों पे जो संवेदनशील पॉकेट्स हैं वहाँ प्रॉपर डिप्लॉयमेंट, फोर्स का व्यवस्थापन अभी करने के निर्देश जारी किए गए हैं।
देश विदेश की ताज़ा खबर पाने के लिए हमारे चैनल वी न्यूज़ को सब्सक्राइब करें व बेल आइकॉन दबाना न भूलें।